हे hey, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल अबाउट होल वर्ल्ड में। तो फ्रेंड्स कैसे हैं आप लोग? आज का टॉपिक है माउंट एवरेस्ट। जी हाँ आपने सही सुना माउंट एवरेस्ट जो वर्ल्ड की सबसे ऊँची पर्वत चोटी है मतलब दुनिया का सबसे ऊँचा पर्वत। क्या ये बात हंड्रेड परसेंट सच है या कोई और पर्वत भी है जो माउंट एवरेस्ट से भी ऊँचा है? तो इस बारे में मैं आपको आगे बताऊँगा। तो प्लीज़ ये वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंग टाइम। दुनिया का सबसे ऊँचा पर्वत माउंट एवरेस्ट, जो स्थित है हमारे पड़ोसी मुल्क नेपाल में। इसकी ऊंचाई 8,848 मीटर है। इसकी ऊंचाई का आकलन ब्रिटिश राज्य में सर्वे ऑफ इंडिया द्वारा पहली बार किया गया था और फिर एक बार फिर से 1955 में सर्वे ऑफ इंडिया द्वारा फिर से इसकी ऊंचाई नापी गई और, और उस टाइम भी इसकी हाइट 8,848 मीटर ही थी। और भी देशों ने अपनी संतुष्टि के लिए फिर से इसकी ऊंचाई मापी, जैसे कि चाइना ने 1975 में और यूएसए और भी बहुत से देशों ने। फ्रेंड्स, अगर आप वाकई में एडवेंचर के शौकीन हैं तो कभी ना कभी आपको भी यहाँ ज़रूर जाना चाहिए। यहाँ जाने के दो रास्ते हैं, पहला वो जो नेपाल से होकर जाता है और दूसरा वो जो चीन के तिब्बत से होकर जाता है। चीन के तिब्बत से होकर जाने के लिए एक सीमित संख्या निर्धारित की हुई है, लेकिन नेपाल के रास्ते जाने के लिए कोई संख्या निर्धारित नहीं है कि मतलब वहाँ से होकर कितने भी पर्वतारोही माउंट एवरेस्ट चढ़ सकते हैं। और नेपाल के रास्ते जाने के लिए आपको आठ लाख बत्तीस हज़ार रुपये, जी हाँ आपने सही सुना, आठ लाख बत्तीस हज़ार रुपये की फ़ीस देनी होती है और डॉक्टर से हेल्थ सर्टिफिकेट लेना होता है कि आप पूरी तरह से स्वस्थ हैं ये यात्रा के लिए। फ्रेंड्स, वहाँ जाना इतना आसान नहीं है। वहाँ जाने के लिए आपको नेपाल में माउंट एवरेस्ट के बेसिक कैंप में बहुत दिनों तक रहना पड़ेगा। आपका मेडिकल फिज़िकल चेकअप होगा, आपको ट्रेनिंग दी जाएगी दस हफ्तों की। उस वातावरण में रहने के लिए आपको तैयार किया जाएगा क्योंकि वहाँ का टेम्परेचर माइनस डिग्री में होता है। हर कोई वहाँ तक नहीं पहुँच पाता। कई लोगों की तो आधे रास्ते में ही सांस ना लेने और ऑक्सीजन की कमी से डेथ हो जाती है। यहाँ चढ़ना इतना मुश्किल नहीं है, परंतु यहाँ का मौसम जब छब्बीस हज़ार फीट पर ज़मीन के मुकाबले वहाँ सिर्फ तीस प्रतिशत ऑक्सीजन बचती है और इस ऊंचाई पर खाना पचना यानी डाइजेस्ट होना बंद हो जाता है और आपका हार्ट लगभग लगभग बहुत मुश्किल हो जाता है या बंद हो जाता है। इस ऊंचाई में दिमाग में सूजन इस हद तक बढ़ जाती है कि दिमाग हमारी सिर की हड्डी से बाहर आने लगता है। अब आप खुद सोचिए, जहाँ पहुँचना इतना इम्पॉसिबल सा लगता है, वहाँ अब हर साल हज़ारों की संख्या में लोग जाते हैं क्योंकि इंसानों के लिए कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं है। यह बात तो आप भी मानते हैं। उस पर्वत पर 67 ईयर तक कोई गतिविधियों का नाम नहीं था, मतलब इंसानी गतिविधियों का तो वहाँ पे नाम ही नहीं था। अब वहाँ हज़ारों लोग एक नया रिकॉर्ड बनाने पहुँच जाते हैं और इसी के चलते 2019 में वहाँ से 10,000 किलोग्राम कचरा निकाला गया।
नेपाल और चीन की पर्यटन कंपनियों ने तो अब इसे उद्योग सा बना लिया है, जिसके कारण दुनिया का सबसे ऊँचा पर्वत अब प्रदूषण की चपेट में आता जा रहा है। ठीक सड़सठ वर्ष पहले 29 मई 1953 को सर एडमंड हिलरी और टेंजिंग नोर्गे पहली बार माउंट एवरेस्ट पर पहुँचे थे। और इससे पहले तो यहाँ पहुँचना असंभव सा माना जाता था, परंतु अभी तक यहाँ पहुँचने वालों की संख्या 4000 तक पहुँच गई है। यह एवरेस्ट 20 वर्ग मीटर चौड़ा है और माउंट एवरेस्ट की जो चोटी है वो सिर्फ उतनी ही चौड़ी है जितने दो टेबल टेनिस की चौड़ाई होती है। वर्ष उन्नीस सौ तिरपन से लेकर 1988 तक सिर्फ 260 बार चढ़ाई की गई, लेकिन 2003 तक यह संख्या 1900 हो गई और लास्ट ईयर 2019 में यह संख्या 4000 हो गई और यह 4000 लोगों ने 9000 से ज़्यादा बार इस पर्वत पर चढ़ाई कर चुके हैं। क्या आपको पता है दुनिया के सबसे ऊँची चोटी पर चढ़ने वाले सबसे एजेड मतलब सबसे ज़्यादा उम्र के व्यक्ति यूचुरो व्यूरा था, जिनकी उम्र 80 वर्ष थी, और सबसे कम उम्र में चढ़ने वाला व्यक्ति जॉर्डन रोमेरो, जो 13 वर्ष की आयु में ही माउंट एवरेस्ट चढ़ गए थे। और 2007 में ब्रिटिश पर्वतारोही रोड बेबर ने माउंट एवरेस्ट से पहली फ़ोन करी थी। टू जी का ज़माना था उस टाइम, मतलब टू जी टेक्नोलॉजी थी, और अब वहाँ से फाइव जी की स्पीड से कॉल करना संभव हो गया है, क्योंकि हाल ही में चीन ने वहाँ फाइव जी नेटवर्क लगाया है जो माउंट एवरेस्ट की चोटी तक सिग्नल भेजेगा। मतलब आप वहाँ से वीडियो कॉलिंग भी कर सकते हैं। परंतु ये सुविधा सिर्फ उन्हीं पर्वतारोहियों के लिए मुहैया करवाई गई है जो चीन के तिब्बत से होकर एवरेस्ट पर चढ़ाई करेंगे। एवरेस्ट पर पर्वतारोहियों को पहुँचाने के लिए वहाँ पर शेरपा होते हैं, जो शेरपा उनकी मदद करते हैं, जैसे कि सीढ़ियाँ बिछाने में, रस्सियाँ बांधने में और टेंट लगाने की ज़िम्मेदारी उनकी होती है। इन शेरपाओं में से कुछ आइस फॉल डॉक्टर भी होते हैं, जिन्हें आइस फॉल डॉक्टर कहा जाता है, क्योंकि बर्फीली पहाड़ियों के दो हिस्सों के बीच सीढ़ियाँ लगाने के बाद उस पर चलकर वो चेक करते हैं कि ये मजबूती से लगी है या नहीं। अब आपको माउंट एवरेस्ट की और भी इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन है जो आपको पता होना चाहिए। माउंट एवरेस्ट वैसे तो दुनिया का सबसे ऊँचा पर्वत कहा जाता है, और आपको बता दें कि पर्वत की ऊंचाई का आकलन समुद्र की सतह से उसकी ऊंचाई के आधार पर किया जाता है। लेकिन अगर किसी पर्वत के आधार से उसके शिखर तक की ऊंचाई मापी जाए, मतलब उसके बेसमेंट से उसके टॉप की ऊंचाई मापी जाए, तो माउंट एवरेस्ट सबसे ऊँचा पर्वत नहीं है। सही सुना आपने, माउंट एवरेस्ट सबसे ऊँचा पर्वत नहीं है। किसी पर्वत के बेस से मतलब आधार से टॉप तक मतलब चोटी तक के नज़रिए से देखा जाए तो हवाई का माउना दुनिया का सबसे ऊँचा पर्वत माना जाता है। माउना की हाईएस्ट ऊंचाई 10,210 मीटर है। मतलब अब आप खुद ही अंदाज़ा लगा सकते हैं कि माउंट एवरेस्ट दुनिया का सबसे ऊँचा पर्वत नहीं है। और जैसे कि आज का टॉपिक माउंट एवरेस्ट है, तो हम सभी इसी टॉपिक को आगे बढ़ते हैं। माउंट एवरेस्ट को नेपाल में सागर माथा और तिब्बत में कोमुलु गामा कहा जाता है।
लेकिन माउंट एवरेस्ट का नाम सर्वेयर जनरल ऑफ इंडिया रह चुके सर जॉर्ज एवरेस्ट के नाम पर रखा गया था और माना जाता है कि माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई हर साल चार मिलीमीटर बढ़ जाती है मतलब सौ सालों में इसकी ऊंचाई 16 इंच तक बढ़ जाती है। और 8000 की ऊंचाई पर माउंट एवरेस्ट का डेथ जोन स्टार्ट होता है, क्योंकि ख़राब मौसम और ऑक्सीजन की कमी की वजह से सबसे ज़्यादा डेथ यहाँ पे ही होती है, सबसे ज़्यादा मौतें यहाँ पे होती है। 2008 में बीजिंग ओलंपिक की टॉर्च को भी एवरेस्ट की चोटी पर पहुँचाया गया था। एवरेस्ट की चढ़ाई करने वालों को टू ओ क्लॉक रूल का पालन करना होता है, यानी चढ़ाई करने वालों को दोपहर दो बजे तक माउंट एवरेस्ट तक पहुँचना होता है, क्योंकि इसके बाद मौसम बदलना शुरू हो जाता है, इसलिए इसे टू ओ रूल कहा जाता है। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको ये इन्फॉर्मेशन मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ, और कोई भी जानकारी या किसी और टॉपिक के रिलेटेड वीडियो देखनी हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में मेंशन ज़रूर करें। और जाते जाते इस वीडियो को लाइक करें और जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करें। और अगर आप इस चैनल में नए हो तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को प्रेस कर दो, जिससे आने वाली न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। ठीक है दोस्तों, thank you, जय हिंद।